टमाटर का उपयोग हम सभी के किचन में होता ही है इसे हम कई तरह के डिसेज में स्वात को बनाने में उपयोग करते हैं आज मैं टमाटर से कुछ अलग रेस्पी बनाऊंगी नमस्कार दोस्तों मेरे चनल पर आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे टमाटर का अचार यह अच 500 ग्राम अच्छी तरह से पका हुआ टमाटर लिया है इसे हम बड़े बड़े टुक्रों में काट लेंगे दो बड़ा चमच इमली का पल्प इमली को हमने 10 मिनट पहले पानी में भीगो लिया था और इसे अच्छी तरह से मैस करने के बाद इसे हमने चननी से चान लिया है अचार बनाने के लिए करीब 200 मिल सर्सो का ही तेल लेंगे चार सूखी लाल मिर्च एक बड़ा चमच सर्सो दाना एक पिंचींग एक चमच हल्दी पाउडर एक बड़ा चमच लाल मिर्च पाउडर स्वादा नुसार नमक और इसके अलावा यहां पर हमने कुछ साबुत मस मसाले लिए हैं जिसमें एक चमच मेथी दाना, एक चमच जीरा, एक चमच सौब और एक चमच साबुत धनिया तो आई अचार बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम पाएन गरम करके साबुत मसाले को थोड़ी देर के लिए रोष्ट कर लेंगे जब मसाले से कुस्प वाने लगे तो हम गयस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा करके इसे हम दरदरा कूट लेंगे मसालो को हमने कूट कर तयार कर लिया है टमाटर को हमने काट लिया है अब हम सेम पैन को गरम करके इसमें टमाटर डाल कर इसे हम अच्छी तरह से गलने तक पका लेंगे टमाटर को हम हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से गलने तक पकाएंगे टमाटर अब गल चुका है अब हम इसमें इमली का पल्प डाल कर इसे भी मिक्स कर लेते हैं और इसका पानी अच्छी तरह से सूखने तक इसे हम चलाएंगे टमाटर में जो भी एक्ष्ट्रा पानी निकला था सारे पानी को हम अच्छी तरह से सूखा लेंगे जिससे अचार को आप ज़्यादा दिन तक रख पाएंगे टमाटर में जो भी एक्ष्ट्रा पानी निकला था वो अच्छी तरह से सूख चुका है अब हम गयस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम अच्ची तरह से ठंडा होने देंगे आप चाहे तो इसे जल्दी ठंडा करने के लिए पंखे के नीचे भी रख सकते हैं इसे हम मिक्सी जाल में डाल कर पीछ लेंगे इस अचार को आप एक से डेड़ महिने तक रख कर खा सकते हैं गली हुई टमाटर को हमने पीस कर त्यार कर लिया है अब हम एक पाइन में करीब 200 या 2500 इमल तेल डाल कर तेल को हम अच्छी तरह से गरम करेंगे और उसमें हीन, सरसो दाना और सूखी लाल मिच डाल कर अच्छी तरह से इन सारी चीजों को भून लेंगे उसके बाद हम पीसी हुई टमाटर का पेस्ट डाल कर उसे भी मिक्स कर लेंगे टमाटर के पेस्ट को तेल में डालने के बाद चार से पांच मिनद तक मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से हम इसे चला लेंगे उसके बाद इसमें हम सुखे मसाले डाल कर मिला लेंगे टमाटर का अचार बनाना बहुत ही असान है इस अचार को आप अभी भी बनाकर जट पर तयार कर सकते हैं यह अचार खाने में बहुत ही तीकी चटपटी और स्वादिश लगती है अब डालेंगे कुटा हुआ मसाला स्वादा नुसार नमक और इन सारी चीजों को हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इसे हम फिर से चार से पांच मिनट तक इसी तरह मिक्स करेंगे अगर आपको खटा तीखा और मीठा इन तीनों चीजों का फ्लेवर चाहिए तो आप इसमें एक चमा चीनी डालकर मिक्स कर लें बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे और इस पेस्ट को तेल छोड़ने तक लगातार चलाते रहेंगे अचार बन जाने के बाद इसे आप अच्छी तरह से ठंधा कर लें उसके बाद किसी भी एयर टाइड डब्बे या सीसे के जार में रखकर एक से डेर महीने तक खा सकत हैं टमाटर के अचार से बहुत अच्छी कुस्बू आ रही है अचार ने अब तेल छोड़ दिया है टमाटर का अचार बनकर तयार है अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे बहुत ही तीखी चटपटी और खाइए और अपने उन्भव अपताज किचन पर सेयर जरूर करें तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई हो दो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब परना ना भूलें तो अगर फिर मिलते हैं एक नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाबाई